नमस्कार दोस्तों, welcome back to CIVILOUTLOOK। तो हम करने वाले हैं survey RCC som environment और सॉइल के टॉप 35 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपके यहाँ आने वाले अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। इसमें सर्वे के हम लोग 15 क्वेश्चन करेंगे और इन सब के कुल मिला के 20 क्वेश्चन करेंगे, तो इस तरह 35 क्वेश्चन हो जाएंगे। और इस तरह हम लोग आपके इस तरह सब्जेक्ट कंटिन्यू लेके चलेंगे, जिससे आपका पीछे का कोई सब्जेक्ट लैक ना करे। हर एक क्वेश्चन को डिटेल में सॉल्व कराया जाएगा और उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में हम लोग बात करेंगे। हर एक क्वेश्चन को किस short tricks से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, साथ ही साथ उससे रिलेटेड जो important facts हैं उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो का एम रखते हैं हम लोग 50 लैक्स का। और इसी वीडियो की पीडीएफ फाइल आप हमारे Telegram channel से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं वन बाय वन क्वेश्चन की ओर। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है, a 30 meter metric chain is found to be 0.1 meter too short, ठीक है, शॉर्ट है, out of the measurement if the distance measure recorded as 300 meter, ठीक है, 300 मीटर हमने रिकॉर्ड करी लेकिन एक्चुअली भी वो 300 मीटर है नहीं, ठीक है। द एक्चुअल डिस्टेंस इज, तो एक्चुअल डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, मैं मेरा जो पर्सनल फॉर्मूला है, ठीक है, मैं उसको इस तरह याद करता हूँ, अलग अलग लोगों का याद करने का तरीका अलग है, मैं इस तरह याद करता हूँ, ठीक है, कि small L equal to L dash by L into L dash, ठीक है, सब सबके अलग अलग वो होते हैं डिनोमिनेशन, मेरा अलग डिनोमिनेशन है, ठीक है। तो एल डैश जो है हमारी जो एक्चुअली प्रेजेंट टाइम पे है वो क्या शॉर्ट है, यानी कि 30 मीटर की चेन है हमारी, 30 मीटर की, तो 29.9 मीटर तो वो एक्चुअल इस समय है। और डिज़ाइन किसके लिए की थी, 30 मीटर के लिए, और मीजर कितनी वैल्यू करी मैंने, 300। अगर मैं इस फैक्टर को देखूं तो ये फैक्टर लेस देन 1 आने वाला है, ओके, यानी कि 300 से जो भी वैल्यू कम होगी वो आंसर में होगी। ऑप्शन में जो 300 से कम है वो आपका आंसर है, ठीक है। ये तरीके हैं ऑप्शन को एलिमिनेट करके, यानी कि option number C the right answer according to the question. अगर 300 से कम जो दो ऑप्शन होते तो आपको कैलकुलेट करना पड़ता, पूरी तरह सॉल्व करना पड़ता क्वेश्चन को। अगर यहाँ पे नहीं है तो बेस्ट है, एलिमिनेशन मेथड लगाओ, आंसर लाओ, ठीक है। तो option number C the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, when the whole circle bearing of a traverse line is between 90 to 180 then, तो लैटिट्यूड और डिपार्चर से क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है, नेगेटिव पॉजिटिव वाला, तो 90 से 80 यानी कि ये वाला रीजन है, ठीक है, ये 90 ये 180 यानी कि ये वाला, ठीक है, ये लैटिट्यूड होता है तो लैटिट्यूड तो हो गया नेगेटिव, ये डिपार्चर होता है तो डिपार्चर हो गया पॉजिटिव, ठीक है, पॉजिटिव, तो लैटिट्यूड इज पॉजिटिव तो नेगेटिव, तो ये यहीं गलत हो गया, डिपार्चर इज पॉजिटिव तो पॉजिटिव है, लैटिट्यूड इज नेगेटिव तो ये नेगेटिव है, तो option number B is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
तो अगला क्वेश्चन है, the bearing of line X Y is 195 degree and that of line Z Y is 255 degree 45 second, the included angle X Y Z is, ठीक है। तो हमारा एक्स से वाई कितना है 195, ठीक है, कितना है 195 हमारा। तो हम लोग ड्रॉ करते हैं, ये एक्स हमने मान लिया, ठीक है, 195 तो यहाँ आएगा हमारा वाई, ये वाई है, ये एक्स है, ये 180, ये 50 है, ठीक है। तो ये, ये भी कितना हो जाएगा 15 हो जाएगा। और जेड से वाई है, ध्यान रखना जेड से वाई है, वाई से जेड नहीं, ठीक है। तो ये हमारा जेड होगा कहीं पे, ठीक है, और 270 ये होता है, तो इसके बीच में कहीं यहाँ से लाइन जाएगी, यहाँ वाली, ये वाली, ठीक है, ये वाली, ये कितना हमारा 255 45 सेकेंड, ठीक है। तो ये वैल्यू हम अपने को बताना क्या ये वाला एंगल इंक्लूडेड, ठीक है। तो 90 में से ये माइनस करना है 15 और ये वाला माइनस करना है, तो ये वाला माइनस करेंगे तो ये, ये वाला होगा, ठीक है, यानी कि 269 डिग्री 60 सेकेंड में से 255 45 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, ये वाला जो हमारा एंगल है वो कितना आएगा, 45 सेकेंड आएगा, ठीक है। 9 में से 5 गए तो 4 और 6 में से 5 गए तो 1, 14, तो ये आएगा हमारा 14 डिग्री और 15 सेकेंड, ठीक है। तो 15 डिग्री ये है और 14 डिग्री 15 सेकंड ये है, और पूरा 90 है, पूरे 90 में से ये वाला घटा दूंगा, ये वाला घटा दूंगा, तो ये वाला आ जाएगा ना मेरा। तो हम लोग करते हैं इसको कि 90 में से माइनस करेंगे 15 प्लस 14 डिग्री और 15 मिनट, ठीक है। तो हम इन दोनों को माइनस करते हैं क्योंकि ऑप्शन में बहुत दूर दूर है, तो इन दोनों को ऐड कर लेते हैं हम लोग। 90 में से माइनस कर देंगे, आपका 29 है तो ये आएगा 1, ठीक है, और 8 में से 2 जाएगा तो 6 है, तो 6 के जो सबसे करीब है option number A the right answer according to the question, ठीक है। क्योंकि ऑप्शन बहुत दूर दूर थे तो हम लोग इस तरह मोटा मोटा कैलकुलेशन कर सकते हैं, रफ कैलकुलेशन, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, in a levelling survey the summation of all back sight and summation of all foresight are 7.475 and 7.935 meter respectively. The reduced level of the initial benchmark is 100 meter, ठीक है, and the reduced level of the last point where the staff is held will be, ठीक है। तो हम लोग चेक जानते हैं, summation of back sight minus summation of foresight equal to last R L minus first R L, ठीक है। बैक साइड कितना दे रखा है आपने को, समीशन ऑफ बैक साइड, ठीक है, सो 7.475 माइनस 7.395, अपने को लास्ट आर एल निकालना है, एक्स जिसको हम लोग बोल देते हैं। फर्स्ट आर एल अपने को पता है, ये, ये यहाँ नेगेटिव है, इधर आके पॉजिटिव हो जाएगा तो प्लस 100 लिख देंगे, ठीक है। और इन दोनों का डिफरेंस होगा वो लेस देन 1 होने वाला है, और 100 में कोई वैल्यू जोड़ेंगे तो 100 से लेके वन हंड्रेड वन के बीच में कोई वैल्यू आएगी। तो ऑप्शन को चेक करते हैं तो हमको कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं ऑप्शन जो बी है वो इस रेंज में आ रहा है, तो option number B is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, the staff reading on the floor of a veranda school building is taken as 1.815 metre. ये कोई वरेंडा है स्कूल का, यहाँ पे मैंने स्टाफ रखा और स्टाफ ये इंस्ट्रूमेंट रखा मैंने यहाँ पे, और यहाँ स्टाफ रखा, मैंने रीडिंग ली। ये रीडिंग कितनी आई मेरी, यही 1.815 मीटर, ठीक है। And the staff reading when held with bottom of staff touching the ceiling over the veranda, यहाँ सीलिंग थी, मैंने उसको यूँ रख के उल्टा रख के जब ये वाली रीडिंग ली तो ये रीडिंग आई मेरी 2.870 metre. R L of the floor is, ये फ्लोर है इसका आर एल दे रखा है 74.5, ठीक है। हाइट ऑफ सीलिंग अब फ्लोर, यानी फ्लोर से सीलिंग के बीच में कितनी हाइट है, तो इन दोनों का एडिशन कर देंगे ना, ये वाला ये, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक हाइट पूछी है, ये आपकी सीलिंग है और ये आपका फ्लोर है, तो इन दोनों का ऐड कर देंगे हम लोग, ठीक है। तो फाइव एट और एट एट सिक्स, ठीक है, और ये four point six eight five, four point six eight five यानी कि option number B is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कहीं भी अगर आपका जो ज़्यादातर सर्वे के क्वेश्चन होते हैं वहाँ पे आपको ड्राइंग करना आना चाहिए, ठीक है। देखो ये वाला क्वेश्चन भी आपको टिपिकल लग रहा है, बहुत ज़्यादा टफ, लेकिन सिंपल तरीके से हम लोग सॉल्व करेंगे इसको यहाँ पे, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है हमारा, अपने वो ये सारा डिटेल तो पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम लोग सबका डिनोमिनेशन जानते हैं। हम लोगों को पूछा क्या क्वेश्चन में उस पर फोकस करते हैं। The value of reduce level X three, यानी कि एक्स थ्री की वैल्यू अपने को पता नहीं है। तो ऐसा क्वेश्चन जब भी आए तो आप ये ट्राई करा कीजिए, जो लास्ट जो लास्ट यानी रिसेंट में जो नॉन आर एल है वो पॉइंट पकड़िए। रिसेंट में नॉन आर एल कौन सा अपना ये, ठीक है, ये इसके लिए फोर बेयरिंग है। अगर हम लोग यहाँ से सेपरेटली इसको यहाँ से डिवाइड करके देखें, ये रीडिंग को हटा दें तो हमारा जो है वो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। यानी कि मैंने इंस्ट्रूमेंट सेटअप करा यहाँ पे इस तरह सेटअप करा और पहली रीडिंग ली ये, उसके बाद दूसरी रीडिंग ये ली। अब आप रीडिंग देखो कि रीडिंग बढ़ती जा रही है, यानी कि घटती जा रही है, यानी कि स्लोप हमारा इस तरह होगा, ठीक है। पहली रीडिंग ली यहाँ पे, यहाँ पे कितनी आई 2.130, ठीक है। यहाँ पे ली कितनी आई 1.905, यहाँ पे ली तो कितनी आई अपनी फिर रीडिंग, फिर कम होती गई कितनी 1.030, ठीक है। और यह इसका नॉन आर एल कितना अपने को 104.290, ठीक है। एक्स थ्री का बताना, तो एक्स थ्री का क्या, इन दोनों के बीच का डिफरेंस हो जाएगा, ये वाली रीडिंग और ये वाली रीडिंग के बीच का ये वाला डिफरेंस, ठीक है। तो क्या होगा कि अपना इसमें से इसको माइनस कर देंगे हम लोग, कि 2.130 में से माइनस कर देंगे किसको, 1.030 को, तो 0 0 0 और 1 और ये 1.10 और ये कितना था 104.20, यानी कि इसमें ऐड करेंगे हम लोग, ठीक है, कि 104.290 में 1.100 को ऐड करेंगे तो 09 और ये 3 आएगा, ठीक है, 105 आएगा, तो 105.390, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Question tough था, ठीक है, सिंपल नहीं कहूँगा, लेकिन इसको सोचने का तरीका, ये चीज़ आपको प्रैक्टिस से आएगी, ठीक है। इस केस में अगर आपको जो भी, अगर एक्स वन मुझसे पूछा होता तो उससे पहले मैं लास्ट नोन आर एल देखता कि कौन सा था, 105। तो इस केस में आपको लास्ट नोन आर एल देखना है, ओके। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, which of the following method of computing area assume that the short length of the boundary between the ordinates are parabolic. Parabolic बोल दे, इरेगुलर बोल दे, तो उसका सिंपल फॉर्म फंडा है कि वो सिम्पसन फॉर्मूला है, सिम्पसन या फिर पोस्ट मॉडल, ठीक है, यानी कि option number C is the right answer according to the question, okay. तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और जो सिम्पसन किससे जो डाटा आता है हमारे पास वो लेस देन आता है ट्रेपेजॉइडल से, ये भी आपको याद रखना है, ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, with regard to trigonometric levelling, ठीक है, लेवलिंग से पता चल गया कि हम लोग लेवलिंग करते हैं, ठीक है। Which of the following statement is correct at its simplest application, तो हम लोग इसमें क्या करते हैं वो अपने को बताना है। तो ऑप्शन एक देखते हैं, डिटर्मिनेशन ऑफ एलिवेशन, ठीक है, एलिवेशन निकालते हैं, ठीक है, पता है। Of station is based on the observed vertical angles and the horizontal distance. हाँ, हम लोग वर्टिकल एंगल्स लेते हैं इस तरह और हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस की वजह से ये वाला एलिवेशन निकाल लेते हैं। तो option number A is the right answer according to the question. B को देखते हैं, horizontal distance is based on the observation of vertical angle. तो हॉरिजॉन्टल एंगल तो पता थोड़ी करते हैं इसमें हम लोग, हम तो वर्टिकल, ये वर्टिकल डिस्टेंस पता करते हैं, तो ये तो गलत है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए ही हमारा जो है वो राइट आंसर है, ओके। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, the plan of a map was photocopied to a reduce size such that, एक प्लान था हमारा मैप का, उसको फोटोकॉपी किया गया तो उस साइज के छोटे पे फोटोकॉपी किया गया, that finally originally hundred, uh, M M measures ninety M M, यानी कि हंड्रेड एम एम की जो मेरी लाइन थी एम एम की, वो नाइन्टी एम एम मेरे को शो करती है। ओरिजिनल स्केल कितना था, ये वाला स्केल कितना था, वन रेशियो वन थाउजेंड। तो रिवाइज स्केल मुझे बताना है, यानी कि जो श्रंक स्केल है या फिर रिड्यूस स्केल है वो मुझे बताना है। तो मैं आपको सिंपल फॉर्मूला बताता हूँ इसका कि जो होता है हमारा Shrunk length upon original length equal to shrunk scale upon original scale. Shrunk length कितनी है अपनी 90, श्रंक स्केल और ओरिजिनल स्केल कितना था, ओरिजिनल लेंथ 100, ठीक है। ये एम एम थी, एम एम थी, एम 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 कैंसिल हो जाएंगे तो कोई यूनिट नहीं बचेगी। और श्रंक स्केल निकालना है तो उसको एक्स मान लेते हैं। ओरिजिनल स्केल कितना था 1, और ये रेशियो में ऊपर चला जाएगा कितना 1 2 3 4, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगी, इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा 9 डिवाइड बाय 1 2 3 4 5, ठीक है। अब स्केल है तो ये तो 1 आ रहा है तो इसको यहाँ से डिवीज़न में लेके जाएंगे तो इसमें 9 का डिवाइड करेंगे तो आएगा नाइन एकम नाइन, नाइन एकम नाइन, नाइन एकम नाइन, नाइन एकम नाइन, यानी 1 1 1 आता चला जाएगा, यानी कि option number B is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है to find the reduce level of a roof slab, roof slab, ठीक है, रूफ स्लैब छत वाली, of a building the staff reading were taken from a particular setup of the levelling instrument, यानी कि मैंने मान लो फ्लोर पे ही सेटअप करूंगा, अगर मुझे रूफ का लेना है तो मैंने यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट सेटअप कर लिया अपना इस तरह, ठीक है। The reading were 1.05 metre with the staff on bench mark and 2.300 metre with staff held below the roof slab, ठीक है। वो सेम क्वेश्चन पिछली बार कराया था, यानी कि यहाँ पे रखा तो मेरी रीडिंग आई 1.050, ठीक है। और इसको मैंने अगर उल्टा रख दिए यहाँ से इस तरह करके तो आई मेरी 2.300। और taking the reduce level of the bench mark, इसका रिड्यूस लेवल कितना देगा 135.15, ठीक है। यहाँ लिख देता हूँ मैं इसको 135.150, ठीक है। The reduce level of the roof slab, यानी कि इसका रिड्यूस लेवल अपने को निकालना है तो इसमें ये ऐड कर देंगे, फिर इसमें ये ऐड कर देंगे, यानी कि तीनों को ऐड करना है तो तीनों को ऐड करते हैं, 0 0 0 आएगा, इधर से 0 आएगा, इधर से 5 आएगा, ठीक है, और 2 1 3 5 8, यानी कि 138.5, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, on an old map a line was drawn to a magnetic bearing of 280 degree and 45 minute, ठीक है, when the declination was 2 degree और 15 सेकेंड वेस्ट, ठीक है। तो मैंने मान लिया कि ये मेरी लाइन थी ओरिजिनल, ठीक है, ट्रू मेरिडियन जी मैग्नेटिक मेरिडियन है, ये कितना है, ये दे रखा मेरे को 2 डिग्री 15 मिनट, ठीक है। और ये मैग्नेटिक बेरिंग दे रखी है, यानी कि यहाँ पे जो लाइन है मेरी वो कितनी दे रखी है, 280 डिग्री 45 मिनट, ठीक है। इसमें से मैं 2 डिग्री 50 मिनट माइनस कर दूंगा तो ट्रू बेरिंग मेरी निकल आएगी, ठीक है। तो कितना आएगा 30 और 278 डिग्री, यानी 278 डिग्री 30 मिनट मेरी ट्रू रीडिंग हो गई, ठीक है। ये मेरा डाटा हो गया, ठीक है, एक नोन हो गया। अब बात करते हैं If the due to some magnetic effect the magnetic bearing at present reported as 272 degree 45 minute, ठीक है। तो मेरी कितनी थी, ये थी मेरी 278 डिग्री 30 मिनट, ठीक है, ट्रू ट्रू से ले रही है। अगर मैं लाइन तो सेम है ना, अब मेरी जो मैग्नेटिक बेयरिंग बता रही है इसकी वो कम बता रही है, कम कहाँ बता रही है, इतना बता रही है, वो कितना बता रही है, वो बता रही है 272 डिग्री 45 मिनट, ठीक है। अब मुझे क्या बताना है, फाइंड आउट द परमिसिबल, जो find out the present declination, तो इस समय जो डिक्लिनेशन है वो मुझे बताना है, यानी कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस बताना है, ठीक है। ऑब्वियस है कि ये ईस्टर्न साइड होने वाला है यहाँ से, ठीक है, क्योंकि इससे ज़्यादा होता 278 से तो वेस्टर्न साइड होता, तो ईस्टर्न साइड होगा तो बी ओ सी में से एक ऑप्शन होने वाला है, ठीक है। इसको हम लोग माइनस करते हैं क्योंकि फाइव फाइव दोनों में आ रहा है, तो हम लोगों को पूरा कैलकुलेट करना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। इसमें से एक डिग्री लेंगे तो यहाँ सेवन बचेगा, ठीक है, ये प्लस सिक्सटी हो जाएगा, और सिक्सटी में से आप लोग इसको माइनस करोगे तो फोर्टी फाइव तो चला जाएगा, बचेगा कितना, फिफ्टीन बचेगा, तो ये फोर्टी फाइव तो इधर हो जाएगा, और सेवन में से टू जाएगा तो फाइव आएगा, यानी five degree forty five east, यानी कि आपका option number B is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, which of the following method contouring is most suitable for hilly terrain. तो हिली टेरेन के लिए हम लोग जानते हैं कि हम लोग पहाड़ियों पे इंस्ट्रूमेंट लेके तो चढ़ेंगे नहीं, हम लोग रेंजिंग रॉड ही को लगा सकते हैं, तो उस केस में हम लोग टैकोमीटर यूज़ करते हैं, ठीक है। एक जगह से फ्लैट एरिया पे खड़े होके हम लोग और जो भी हमारा पहाड़ है वहाँ पे स्टाफ रख के रीडिंग इस तरह कैलकुलेट करते जाएंगे सिंपली, ना कि पूरा टेप से हम लोग कैलकुलेट करेंगे। तो इस तरह हम लोग टैकोमीटर यूज़ करते हैं, ठीक है। यानी कि option number D is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, the minimum number of satellites needed for a GPS to determine its position precisely. तो ये क्वेश्चन बहुत रिपीट भी हुआ बहुत एग्जाम में, जैसे डीएमआरसी में, एसएससी में, ठीक है, एलएमआरसी में, तो बहुत ज़्यादा रिपीट होता है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो जितने मिनिमम सैटेलाइट्स हैं वो आपको नॉन होने चाहिए, और four, option number C the right answer. ये शायद एन डब्ल्यू डी ए में भी आ चुका है। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the whole circle bearing of line O A and O B are eighteen degree fifteen minute and three thirty five degree forty five minute, ठीक है, respectively. What is the value of included angle. तो अपने को क्या बताना है यहाँ पे, इंक्लूडेड एंगल बताना है, ठीक है। तो इंक्लूडेड एंगल क्या होता है हमारा, वो ये वाला एंगल होगा, ठीक है, क्योंकि ये दे रखा है एटीन डिग्री फिफ्टीन मिनट।
और ये दे रखा है 335 डिग्री 45 मिनट, तो अपने को ये एंगल बताना है, ठीक है। ये एंगल अपने को पता है 18 डिग्री 50 मिनट है, ये वाला एंगल कैलकुलेट करना है, यानी कि 359 60 में से 335 45 माइनस करेंगे तो 15 आएगा इधर, 954 532 24 15 में ऐड करना है 89 15, तो 15 15 13 हो जाएगा, ठीक है, 842 और ये 42 डिग्री 30 मिनट, यानी कि option number A the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, in a levelling of a continuous sloping ground 4 points A B C D reading without any obstruction were taken with a dumpy level and 4 meter leveling staff at 30 meter interval. The reading of point A B C D are 0.680, 1.455, 1.855, 2.330 meter respectively. The reduced level of point D was taken as 79.100 meter. The reduced level of A. देखो, जब भी आपको ऐसा जैसे कंपास का या फिर लेवलिंग के क्वेश्चन बनते हैं तो उसमें आपका सबसे बेस्ट रहता है कि आप डायग्राम ड्रॉ करो, उससे आपका answer simply without any error निकल के आएगा। ओके, तो हम लोग इसका डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो इसका डायग्राम कुछ इस तरह बनेगा, ओके, क्योंकि यहाँ मैंने इंस्ट्रूमेंट सेटअप किया, ठीक है, तो ए पॉइंट ये रहा, ठीक है, बी ये रहा, सी ये रहा, डी ये रहा, ठीक है। मुझे डी का आर एल पता है यहाँ पे, ठीक है, ए का बताना, यानी कि ये डिस्टेंस मुझे ऐड करनी है। यहाँ पे मुझे डी का कितना पता है, seventy nine point one zero double zero, ठीक है, और मुझे ये वाला डाटा ऐड करना है, ठीक है। यहाँ से जो ये रीडिंग है वो कितनी लास्ट की 2.330, और ये वाली रीडिंग कितनी है मेरी स्टार्टिंग की 0.680, यानी कि two point double three zero में से मैं माइनस कर दूंगा 0.680, तो मुझे ये वाला डाटा मिल जाएगा जो कि मुझे ऐड करना है। इसको मैं ऐड कर दूंगा तो मैं ए का आर एल मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको माइनस करेंगे तो 0 आएगा, 0 में से 0 और 3 में से 5 जाएगा तो ये कहाँ से लेकर तेरह पाँच आठ, ठीक है, और 6 तो 6 आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, तो 1.650, ठीक है। ये अब इसको हम जो 1.650 हमारा आंसर आया है, जो वैल्यू आई है, उसको 79.100 में ऐड कर देंगे तो 057 और 18.750, यानी कि option number A is the right answer according to the question. जब भी लेवलिंग या फिर कंपास से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं तो आपको ड्राइंग बना के सॉल्व करना है उनको, ओके, जिससे आपका आंसर भी सिंपली तरीके से निकल आएगा और कैलकुलेशन में कोई भी मिस्टेक होने के चांसेस कम रहेंगे, ओके। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है, which of the following is regarded as non conventional source of municipal water supply. जब हम लोग म्यूनसिपल वाटर सप्लाई करते हैं तो उसमें जो हमारा नॉन कन्वेंशनल सोर्स कौन सा है, तो रिवर एंड लेक्स, तो ये तो कन्वेंशनल है, ठीक है। वेल्स ये भी कन्वेंशनल है। रिसाइकल वाटर, ठीक है, जो रिसाइकल वाटर होता है हमारा वो नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज में आता है, ये हमारा कन्वेंशनल सोर्स नहीं है, यानी कि option number C is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, municipal water supply system usually aim to provide water for, ठीक है, तो हम लोग जो म्यूनसिपल वाटर सप्लाई सिस्टम जो होता है तो उसका एम किसको वाटर प्रोवाइड कराने का होता है? Option number A domestic uses and public facility, ठीक है, तो हॉस्पिटल वगैरह स्कूल कॉलोनी में और घर घरों में पानी प्रोवाइड करने के लिए करते हैं नगर निगम हमारे, ठीक है। एग्रीकल्चर तो ये तो है ही नहीं, अगर बी नहीं है तो डी भी नहीं है। लार्ज इंडस्ट्रीज तो इंडस्ट्री को थोड़ी प्रोवाइड करेगा म्यूनसिपल, ये तो उन, उनकी प्रायोरिटी वो अपनी ओर से देखेंगे। म्यूनसिपल एक गवर्नमेंट अथॉरिटी है, ठीक है, तो इसका पानी जो पब्लिक है उसको पब्लिक को वाटर सप्लाई का और जो पब्लिक फैसिलिटीज़ है उनको प्रोवाइड करने का होता है, ठीक है, यानी कि option number A is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा, under normal condition which of the following statement are true for ground water source. ठीक है, हमारे दो सोर्स होते हैं, दो टाइप के हम लोग मेजरली क्लासीफाई करते हैं, एक होता है हमारा ग्राउंड वाटर, एक होता है हमारा सरफेस वाटर, ठीक है। ऑप्शन ए को देखते हैं, ground water has less suspended solids than surface water. हाँ ठीक है, अब आप लोग जो सरफेस वाटर है जैसे कि नदी है, तालाब है, वहाँ पे तो आप लोग कोई भी कूड़ा करकट फेंक सकते हैं, वो भी जा भी सकता है, तो वहाँ पे सस्पेंडेड सॉलिड तो बढ़ जाएंगे। और वहीं हम लोग ग्राउंड वाटर की बात करें, ठीक है, जो ग्राउंड के नीचे अवेलेबल है, तो वहाँ कोई भी चीज़ फेंकोगे तो आप वो तो सरफेस पे रह जाएगा, तो सस्पेंडेड सॉलिड तो वहाँ जा नहीं पाएंगे। तो as compare to, uh, surface water जो ग्राउंड वाटर है उसमें जो सस्पेंडेड सॉलिड्स हैं वो कम होते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। बी को देखते हैं हम लोग, क्योंकि यहाँ पे D all of the above है, तो डी बी और सी को भी चेक करना होगा। हमारा जो बी है, ground water has higher dissolve oxygen than surface water, नहीं हो सकता क्योंकि ग्राउंड लेवल के नीचे है ग्राउंड वाटर, तो उसमें डिजोल्व ऑक्सीजन कैसे ज़्यादा हो जाएगी, डिजोल्व ऑक्सीजन तो हमारे जो सरफेस वाटर है उसमें ज़्यादा होती है, ठीक है। सी है, ground water source are always free from arsenic and fluoride contamination, नहीं, ये कंटेमिनेटेड होते हैं, ठीक है, ठीक है, तभी तो हम लोग इसको ट्रीटमेंट प्रोवाइड कराते हैं, यानी कि बी और जो है सी गलत है, यानी कि डी ऑटोमेटिक गलत हो जाता है, यानी कि option number A is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, Which is the correct statement regarding per capita demand express in LPCD। ठीक है, मैंने आपको बताया था average daily demand Q is equal to P X होता है। पी क्या है? पॉपुलेशन, एक्स क्या है? LPCD, litre per capita demand. ठीक है, यानी कि litre demand per capita per day. Capita यानी कि पर पर्सन, एक बंदे को कितना पानी चाहिए एक दिन में, ये होता है एल पी सी डी। ठीक है, ऑप्शन को देखते हैं, average quantity of water required by an individual in a year. ठीक है, तो इन अ ईयर नहीं होता, इन अ डे होता है। ठीक है, तो ये गलत है। ठीक है, बी को देखते हैं, टोटल क्वांटिटी, टोटल नहीं होता है, एवरेज होता है। ठीक है, तो ये भी यहीं भी गलत हो गया। सी को देखते हैं, annual average amount of daily water, daily water required by one person, यानी कि option number C is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, dissolve oxygen can be consumed in a stream by, जो हमारी स्ट्रीम होती है, रिवर होती है, तो उसमें डीओ होती है, उसको कौन-कौन कंज्यूम करता है? फोटोसिंथेसिस में कंज्यूम होती है, हाँ होती है, होती है। ठीक है, और ये भी हो सकता है कि एल्गाई प्रोडक्शन में होती है, हाँ होती है, क्योंकि, अ, एल्गाई क्या करता है, ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करता है। ठीक है, बी को देखते हैं, डिकम्पोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर, हाँ जो एरोबिक बैक्टीरिया हैं वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस से उसका डिकम्पोजिशन करते हैं ऑर्गेनिक मैटर का, तो बी भी सही है। सी को देखते हैं, एरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म, हाँ उन्हीं को हम लोग एरोबिक बैक्टीरिया बोलते हैं। ठीक है, तो सी भी सही है, यानी कि D option, all of the are the correct answer. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, a portion of a beam between two section is said to be in pure bending when there is. देखिए कुछ कंडीशन आप याद रख लीजिए। प्योर का मतलब क्या रहता है, हम लोग प्योर मिल्क बोलते हैं, यानी कि हंड्रेड परसेंट वही चीज़ है, यानी कि मिल्क ही मिल्क है, दूध ही दूध है, उसमें पानी नहीं है। ठीक है, तो हम लोग एजम्पशन लेके चलते हैं, तो ये बेंडिंग के एक एजम्पशन है। ठीक है, अब हम यहाँ पे बात करते हैं प्योर बेंडिंग का मतलब क्या होता है कि उसमें सिर्फ बेंडिंग है, बेंडिंग मोमेंट है, और वो भी क्या है, कांस्टेंट है। ठीक है, हंड्रेड परसेंट वही है। ठीक है, कांस्टेंट है। अब स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हम लोग अपना आंसर चूज करेंगे। ऑप्शन ए क्या कहता है, कांस्टेंट बेंडिंग मोमेंट, सही है, and zero shear force. Bending moment को तो पता है कि कांस्टेंट है, शेयर फोर्स का कंफर्म नहीं है, तो उसको हम लोग कैसे पता करेंगे? तो हम लोगों को रिलेशन पता है D M by D X equal to shear force.
अब इसको यहाँ पे हम लोग इस तरह लिख सकते हैं M one minus M two, क्योंकि डी एम मतलब चेंज है ना, M one upon M two upon D X. अब M one minus M two और M one equal to M two है, हम लोग जानते हैं क्योंकि कांस्टेंट है बेंडिंग मोमेंट, तो ये जीरो अपॉन डी एक्स होगा, कोई भी डिस्टेंस होगी तो ये वैल्यू जीरो आएगी ना शेयर फोर्स की, तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट सही है। देखिए किसी भी टॉपिक को करने का सबसे बेस्ट है कि आपको उसका लॉजिक, उसका रीजन पता होना चाहिए। विदाउट रीजन आपका तुक्का एक बार सही हो सकता है, लेकिन हर बार सही नहीं हो सकता। आज के टाइम पे अगर आपको कोई भी एग्ज़ाम क्लियर करना है तो आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो बहुत अच्छे होने चाहिए, ठीक है। तुक्के में काम नहीं चलेगा, लॉजिक समझना इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्ट समझना इंपॉर्टेंट है। ओके, एक बच्चे ने कमेंट किया था कि सर आप जो क्वेश्चंस करा रहे हो इनके कितने ज़्यादा चांसेस है। देखिए कभी भी क्वेश्चंस आने के चांसेस नहीं रहते, लेकिन क्वेश्चन का जो कॉन्सेप्ट है उसको समझाने का हमेशा ट्राई रहता है कि आप उस कॉन्सेप्ट को समझ जाओ, जिससे आप उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बने उनको कर पाओ, ठीक है। क्वेश्चन को करा के कॉन्सेप्ट को बिना समझाए निकल जाना, आगे बढ़ जाना, वो मेरा एम नहीं रहता। मैं हमेशा ट्राई करता हूँ कि जो भी टॉपिक मैंने उठाया है उसका कॉन्सेप्ट आपको एक बार क्लियर कर दूँ, जिससे आपने पढ़ा तो होगा पहले से, लेकिन कुछ नई चीज़ें सीख सकोगे, या फिर कुछ short ट्रिक में जो बताता हूँ एकदम पॉइंट टू पॉइंट, उनसे कुछ ना कुछ आप कंक्लूजन निकाल पाओगे। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसका एक मैं एग्जांपल दे देता हूँ आपको, ठीक है। ये तो मैंने आपको समझा दिया, लेकिन इसके साथ ही एक एग्जांपल भी मैं इसका दे देता हूँ आपको। देखिए हम लोग जानते हैं, हम लोगों ने एक केस बहुत देखा होगा जनरली, ठीक है। ये वाला केस, ये बीम है हमारी सिंपली सपोर्टेड, यहाँ पे सिमेट्रिकल लोडिंग का केस है, ये पी फोर्स है, ठीक है। ये इक्वल डिस्टेंस यहाँ से यहाँ से है, ठीक है। इसका एस एफ डी किस तरह बनता है, ये करके, ठीक है, यहाँ से ये ऐसे बनेगा, कैसे, यहाँ से ये ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर कांस्टेंट जाएगा, फिर इसी चीज़ में यहाँ से यहाँ से ये नीचे आएगा, फिर ये आएगा, ये ये बी एम डी, ये एस एफ डी है, ठीक है। बी एम डी किस तरह बनता है ये, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इस पोर्शन में बी एम डी का क्या है मेरा कांस्टेंट है, लेकिन शेयर फोर्स क्या है मेरा जीरो है। देखिए कॉन्सेप्ट ही हो गया, उसका एक एग्जाम्पल भी हो गया, अब कोई डाउट नहीं रहता, ठीक है। अब कोई डाउट नहीं बचता आपका। आप बोलोगे कि कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, लेकिन इसका जो है ना प्रूफ कैसे पता चलेगा, तो प्रूफ ये है, ये ऐसा क्वेश्चन आपको बहुत देखा होगा, ठीक है। ये एक स्टैंडर्ड केस भी है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, अब prismatic bar when subjected to pure bending. Pure bending यानी कि बेंडिंग मोमेंट क्या है अपना कांस्टेंट है, ठीक है। एज्यूम दैट, देखो प्रिज्मेटिक बार, अब प्रिज्मेटिक की बार की बात करते हैं हम लोग। प्रिज्मेटिक का मतलब रहता है कि थ्रू आउट द उसका क्रॉस सेक्शन एरिया क्या है, सेम है, यानी उसके जो डायमेंशंस हैं, मैं कहूँ डायमेंशंस और एक्यूरेटली कहूँ तो डायमेंशंस के उसमें कोई चेंजेस नहीं आ रहा, ठीक है, टेपर्ड नहीं है, नॉन टेपर्ड भी बोल सकते हैं इसको हम लोग। ओके, तो उसमें जो शेप बनती है बेंडिंग के केस में, तो वो कैसी बनती है, देखिए हम लोग बेंडिंग का फॉर्मूला जानते हैं, M upon I equal to E by R होता है, ये क्वेश्चन पे होता है।
ठीक है, अब इसको हम लोग लिख सकते हैं कि one by R equal to M upon E I, ये कांस्टेंट है, ई ए की मटेरियल ये भी कांस्टेंट है, ठीक है, प्रिज्मेटिक बार है तो आई भी कांस्टेंट है, यानी कि ये पूरा टर्म क्या है मेरा कांस्टेंट है। ओके, और आर कांस्टेंट किस केस में रहता है, सर्कल के, तो जहाँ भी आपको सर्कल दिखेगा उसको देखिए, कैटनरी ये नहीं है, ठीक है, क्यूबिक पैराबोला ये नहीं है, क्यूबिक पैराबोला नहीं क्यूबिक पावर होनी चाहिए वो भी नहीं है, क्वाड्रेटिक वो भी नहीं है, आर्क ऑफ अ सर्कल, ठीक है, आर्क ऑफ अ सर्कल काम करेगा, यानी कि option number D is the right answer. बहुत से बच्चे इसको लगा के चले आते हैं कि आर्क ऑफ अ सर्कल, ठीक है, लॉजिक क्या है उसका, उसका रीजन क्या है, ठीक है, प्योर बेंडिंग नहीं लिखा होगा तो ये लॉजिक काम नहीं करेगा, ठीक है, प्योर बेंडिंग नहीं लिखा होगा तो लॉजिक काम नहीं करेगा। हर एक अजम्पशन का अपना मतलब है। अगर इसमें एम कांस्टेंट नहीं रहता तो क्या आर कांस्टेंट हो सकता था? नहीं होता, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the given figure shows a cantilever span of L, ठीक है, ये एल है, to a concentrated load P and moment M at the free end, deflection at the free end. यहाँ पे डिफ्लेक्शन पूछा है, हो सकता है आप में से एग्जाम में आपका जो रोटेशन है वो पूछ ले। ओके, तो हम लोग जानते हैं ये एक सुपर पोजिशन होती है ना कि एडिशन सब सब्सट्रैक्शन सुपर पोजिशन थ्योरम, आप लोग जानते हो जो मेथड होता है हमारा, ठीक है। इसमें हम लोगों को क्या देखना है, पॉइंट लोडिंग के कारण डिफ्लेक्शन क्या होता है, P L Q upon three E I, ठीक है, इतना तो मुझे आता है, इतना तो सबको आता है, ठीक है। अब बात आती है सुपर पोजिशन लगाएंगे कैसे, इसकी डायरेक्शन किस तरह है लोड की, इस तरह, मोमेंट भी किस तरह लग रहा है, इस, इस तरह, यानी कि ये ऐड होगा, क्या होगा, ऐड होगा। और मोमेंट के कारण जो डिफ्लेक्शन होता है वो क्या होता है, M L square upon two E I, M L square upon two E I. अगर इनकेस ये यूँ ना हो के मोमेंट यूँ होता तो ये यहाँ पे प्लस की जगह क्या आता, माइनस आता। ऑप्शन देखते हैं हम लोग, option P L Q upon three E I R I किस में, ठीक है, डिफ्लेक्शन, तो इसमें ये ऑप्शन गलत टाइप हो गया, ठीक है, यहाँ थ्री ई आई आएगा बी वाले में, ठीक है, क्योंकि M L square upon two E I कहाँ पे शो कर रहा है, वो एक ही शो कर रहा है, यहाँ से मैंने चेक कर लिया, यहाँ पे मेरी मिस्टेक हो गई, ठीक है। तो option number B is the right answer. मैं इसको, ठीक है, आप लोग इसको समझ जाइएगा कि ये थ्री ई आई है, टू ई आई नहीं है, ठीक है। पी डी एफ ऑलरेडी, अ, कन्वर्ट हो चुकी है तो एडिट तो हो नहीं पाएगी अब, लेकिन आप लोग समझ जाइएगा वीडियो को, ठीक है। अगर इन केस यहाँ पे रोटेशन पूछ लेता तो क्या होता, P L square upon two E I plus M L upon E I, okay, simple. तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है the plane carrying maximum shear stress are. तो हम लोग अपना डायग्राम जानते हैं, ये वाला, ये शेयर स्ट्रेस को शो करता है, ये नॉर्मल स्ट्रेस को शो करता है, ठीक है। तो मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस कौन सी होती है, ये। मैक्सिमम प्रिंसिपल प्लेन कौन सा होता है, ये। मिनिमम प्रिंसिपल प्लेन क्या होता है, ये। The plane carrying maximum shear stress, तो मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस वाला प्लेन कौन सा हो गया मेरा, ये वाला, ठीक है। आर प्रिंसिपल प्लेन, तो प्रिंसिपल प्लेन तो है नहीं, प्रिंसिपल प्लेन पे तो शेयर स्ट्रेस क्या होती है मेरी, जीरो होती है, तो ये गलत है। Inclined at 90 degree to the to those of principal plane, तो 90 डिग्री, देखिए यहाँ पे तो 90 डिग्री है तो 90 होना चाहिए, लेकिन ये गलत है, क्योंकि जो हमारा एनालिटिकल मेथड से हम लोग जो ग्राफिकल मेथड में जाते हैं तो एंगल का क्या कर देते हैं, दुगना कर देते हैं। तो अगर ये 90 है तो क्या होना चाहिए था हमारा, इसका आधा, यानी कि 45, क्योंकि इसमें से निकाल के लाएंगे ना एनालिटिकल में तो 45 होना चाहिए था, तो 90 तो गलत है, ठीक है। Inclined at 45 degree to the principal plane, ये सही है, ये सही है, ओके। यानी कि option number C is the right answer according to the question. बहुत से बोलते हैं कि 45 होता है और 135 होता है, क्यों होता है, इस तरह होता है, इस तरह होता है, ठीक है। अगर इसको मैं यहाँ से यहाँ से, ठीक है, 90 ये हो गया, ठीक है, 180 ये हो गया, तो क्या होगा, 90 प्लस 180 कितना हो जाएगा आपका 7, और ये हो जाएगा 270, ठीक है, 270 हो जाएगा, ठीक है। अब इसका हाफ करके एनालिटिकल में लाएंगे तो 135 हो जाएगा, क्योंकि कैसे चल रहे हैं हम लोग, क्लॉकवाइज चल रहे हैं, सॉरी एंटी क्लॉकवाइज चल रहे हैं, ओके। क्लियर हो गया कि किस तरह 135 डिग्री होता है, किस तरह आपका 45 डिग्री होता है, ओके। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यानी कि मेजर प्रिंसिपल प्लेन से कितना बनाता है, 45 डिग्री, ठीक है। यहाँ से देखो, यहाँ भी होगा, यहाँ पे प्रिंसिपल प्लेन बोला है, यहाँ पे क्या बोला था कि प्रिंसिपल प्लेन बोला था। अगर मेजर माइनर बोलेगा ना तो अलग अलग हो जाएगा फिर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the hoop stress in a thin slender shell. देखिए दो स्ट्रेस होती है, एक हुप होती है, इसी को सरकमफ्रेंशियल स्ट्रेस भी बोलते हैं, ठीक है। नाम मैं आप बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। और इसका फॉर्मूला होता है P D divide by two T. एक होती है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस, उसका फॉर्मूला होता है P D by four T. ये फॉर्मूले ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, what will be the unit weight of a fully saturated soil, यानी कि डिग्री ऑफ सैचुरेशन 1 है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, volume of water upon total volume of voids, ठीक है। Having water content of 38%, यानी कि डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है, 0.38।
एंड स्पेसिफिक ग्रेविटी कितना है, 2.65, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं कि जी जो सॉरी यूनिट वेट होता है, गामा सैचुरेटेड होता है, वो G plus E upon one plus E into gamma W होता है। इसकी वैल्यू कितनी लेंगे हम लोग, यूनिट को देखते हुए कितनी लेंगे, 9.81 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब। ओके, अब अपने को जी पता है, जी ठीक है, ई की जगह क्या लिख सकते हैं, E dot S equal to W dot G होता है, ठीक है। और एस वन है यानी कि ई एस ही वो इनडायरेक्टली, क्योंकि एस की वैल्यू वन है तो वो ई ही निकल के आ रहा है, उसकी जगह डब्ल्यू जी लिख सकते हैं, ठीक है। यानी क्या लिख लेंगे, G plus W G upon one plus W G into nine point eight one. Okay, अब इसको किस तरह लिख सकते हैं, जी वन प्लस डब्ल्यू और one plus E into nine point eight one, ठीक है। अब इसको इस तरह लिख सकते हैं, जी की वैल्यू क्या रखेंगे हम लोग, two point six five into one plus zero point thirty eight upon one plus W G की डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है, zero point thirty eight, G की वैल्यू कितनी है, टू पॉइंट सिक्स फाइव और जी और इसकी वैल्यू कितनी है, नाइन पॉइंट एट वन। जब इसको पूरे का आप सॉल्व करोगे, कैलकुलेशन करोगे, तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा option number B, seventeen point eight eight kilo newton per metre cube. Okay, calculation की आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी क्योंकि कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, on analysis of particle size distribution of a soil it is found that D ten is zero point one, D ten की वैल्यू कितनी है जीरो पॉइंट वन, सब एम एम में मैं यूनिट नहीं लिख रहा, ठीक है। डी थर्टी कितना है, डी थर्टी आपका जीरो पॉइंट थ्री, ओके, और डी सिक्सटी कितना है, डी सिक्सटी है zero point eight, okay. The uniformity coefficient यानी कि सी यू, ठीक है, सी यू क्या होता है, D sixty by D ten, sixty कितना है जीरो पॉइंट एट, टेन कितना है जीरो पॉइंट वन, यानी कि इसकी वैल्यू आएगी एट, और एट एक ही ऑप्शन में दिख रहा है तो हम लोग आगे कैलकुलेट नहीं करेंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इधर राइट आंसर। लेकिन कोएफिशिएंट ऑफ कर्वेचर पूछा है तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, डी थर्टी का square upon D sixty into D ten. Okay, आप यहाँ से कैलकुलेट करिएगा, आपका आंसर भी डी ही आएगा, ठीक है। One point one two five coefficient of curvature का फॉर्मूला निकल के आएगा, ठीक है। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, consider the following statement in the context of capillary pressure in soil, ठीक है। कैपिलरी पोर वाटर प्रेशर है, उसके रिलेटेड आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं और इनके अकॉर्डिंग आपको स्टेटमेंट चूज करना है। एक, pore water pressure is negative in capillary zone, yes it is negative, सही है। Water is in tension in capillary zone, तो वही टेंशन है तभी नेगेटिव मान के चलते हैं हम उसको, ठीक है। हम लोग जैसे सोम में पढ़ते हैं ना, सोम में हम लोग कंप्रेसिव को नेगेटिव लेते हैं, टेंसाइल को पॉजिटिव लेते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा उल्टा है, ठीक है। इसमें अजम्पशन थोड़े उल्टे हैं, हम इसको टेंसाइल ही होता है तब इसको नेगेटिव लेके चलते हैं हम लोग, ठीक है। Capillary pressure is more in coarse grain soil, तो ये गलत है। जितना फाइन होगा पार्टिकल का साइज उतना ज़्यादा उसमें कैपिलरी राइज होगा, उतना ज़्यादा कैपिलरी प्रेशर होगा, ठीक है। तो थ्री गलत है, तो थ्री गलत इसमें है, इसमें है, इसमें है, यानी कि option number A one and two is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the property of a clay by virtue of a which they regain if left alone for a time a part of the strength lost due to remoulding at unaltered moisture content is. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन को पूरा पढ़ना इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो टॉपिक का मिक्सचर है ये। क्वेश्चन क्या कहता है, the property of a clay, clay में प्रॉपर्टी होती है यानी क्ले की ही एक प्रॉपर्टी है, by virtue of which they regain, they यानी कि क्ले के particles regain if left alone for a time, किसी टाइम के लिए छोड़ देते हैं, अ पार्ट ऑफ स्ट्रेंथ, ठीक है। किसी भी स्ट्रेंथ का पार्ट रीगेन करने की प्रोसेस को क्या कहते हैं हम लोग, जो क्ले की होती है प्रॉपर्टी उसको कहते हैं thixotropy. Thixotropy due to remoulding and at unaltered यानी कि without changing the water content is known है। देखिए हम लोग जानते हैं, इसका आंसर तो मैं बता देता हूँ आपको थिक्सोट्रॉफी, क्योंकि रीगेन करना जो लिखा है ना रीगेन, रीगेन का मतलब है थिक्सोट्रॉफी, सीधा फंडा समझो आप, ठीक है। सेंसिटिविटी क्या होती है, unconfined compressive strength of, uh, undisturbed soil और unconfined compressive strength of disturb soil का रेशियो होती है, ठीक है। अगर इसकी वैल्यू आपका ग्रेटर देन सिक्सटी है तो एक्स्ट्रा सेंसिटिव बोलते हैं इसको, एक्स्ट्रा सेंसिटिव है, ठीक है। हम जब उसका जो, अ, रिमॉडलिंग करते हैं तो उसकी स्ट्रेंथ इस तरह जाती है, लॉस राइज लॉस राइज। तो जो स्ट्रेंथ में लॉस होता है वो दो तरीके से होता है। एक तगड़ा क्वेश्चन बनेगा इस पर कि सेंसिटिविटी पे जो लॉस होता है वो किस रीजन से होता है। एक होता है आपका रीअरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल, रीअरेंजमेंट जिसको हम लोग रिकवर कर लेते हैं, और इसी रिकवरी को क्या बोलते हैं हम लोग, थिक्सोट्रॉफी। एक होता है डिस्ट्रक्शन ऑफ पार्टिकल, यानी कि पार्टिकल का डिस्ट्रक्शन, उसको हम लोग रिकवर नहीं कर पाते, तभी तो कहते हैं कि सम पार्ट ऑफ जो एनर्जी होती है उसको रिकवर कर लेते हैं, ठीक है, स्ट्रेंथ का पार्ट। लेकिन कौन सा पार्ट रिकवर नहीं कर पाता, जो डिस्ट्रक्शन वाला होता है उसको रिकवर नहीं कर पाते हैं, ठीक है। आप लोग गेट का एक लेक्चर देखिएगा मेरा, ओके, उसमें मैंने इन दोनों टॉपिक्स को इतना डिटेल में समझाया है आप लोगों का, एक लिंक अप करके मस्त, ठीक है, उसको देखिएगा, आपको और ब्रीफ में क्लियर हो जाएगा, ओके। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। देखिए मैंने स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन स्पेशल रखे हैं यहाँ पे, क्योंकि जेई एग्जाम में अराउंड टेन क्वेश्चन आज देखे जाते हैं कि ऐसे होते हैं जो आपको टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, आपको पढ़ने होते हैं, तो उनको किस तरह अटैम्प्ट करना है, ठीक है। उनके स्टेटमेंट बहुत लेंदी होते हैं, तो उसको फेस करना आपको सीख जाए, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट को देखते हैं हम लोग। At shrinkage limit the soil remain fully saturated. देखिए ये डायग्राम है, ठीक है, यहाँ श्रिंकेज लिमिट है, इससे ऊपर जितना भी है उस पॉइंट से डिग्री ऑफ सैचुरेशन वन रहती है, तो सही है। The shear strength of all soil at liquid limit is same, yes same होती है, ठीक है, लेकिन जीरो नहीं रहती है, ध्यान रखना। The shear strength of all soil at plastic limit is same, देखिए लिक्विड लिमिट पे तो सेम होती है, प्लास्टिक लिमिट पे सेम नहीं होती। तो आपको करना क्या है, ऑप्शन को सारों को देखना, जितने भी ऑप्शन है तीन, या फिर एक ऐसा ऑप्शन पकड़ लेना जो आपको कंफर्म है कि ये गलत है, उसको एलिमिनेट मारना, यानी तीन गलत है, एक यहाँ से गया तीन, ठीक है, यहाँ से गया तीन, और टू तो है ही आपका, तो वन एंड टू यानी option number B is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो एक इंपॉर्टेंट मैं बता देता हूँ आपको, श्रिंकेज लिमिट की बात आ गई है, तो श्रिंकेज रेशियो का जो फॉर्मूला होता है वो V one minus V two, ठीक है, अलग अलग साइन होते हैं, आप अपने अपने according, upon V D upon W minus W two, आप लोग डब्ल्यू वन किसी को मानोगे, डब्ल्यू टू किसी को मानोगे, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है बेसिक श्रिंकेज रेशियो का, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपसे डायरेक्ट फॉर्मूला पूछ लेगा एग्जाम में, ओके, कि बोल देगा डब्ल्यू वन ये है, डब्ल्यू टू ये है, तो श्रिंकेज रेशियो का फॉर्मूला क्या बनेगा वो बताइए आप। ओके, क्वेश्चन क्या कहता है देखिए इसको। Okay, R C beam is subjected to following flexure moment, ठीक है, फ्लेक्सर, फ्लेक्सर मोमेंट, ठीक है, आपको कुछ नहीं करना है इसमें। डेड लोड दे रखा है थर्टी किलोमीटर मीटर, लाइव लोड दे रखा है forty kilometre metre, seismic load दे रखा है, सेस्मिक जो मोमेंट है, ठीक है, और ट्वेंटी किलोमीटर मीटर, ठीक है, ये सारे मोमेंट्स आपके। The flexure design moment for limit state of collapse, दो होते हैं, एक लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी, एक लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स। तो आपको कोलैप्स ही ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है, तो यही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सर्विसेबिलिटी वाला इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, तो हम लोग जानते हैं कि जो फॉर्मूले वो आपको नॉलेज में होना चाहिए, one point five dead load plus live load, one point five dead load plus आपका अर्थक्वेक लोड, सेस्मिक लोड ही अर्थक्वेक लोड होता है, या फिर one point two dead load plus live load plus earthquake load, ठीक है। इन सभी लोड्स को इंक्लूड कर लो, इनमें से जो भी मैक्सिमम होगा वो आपको लेना है, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, वन बाय एक एक को कैलकुलेट करते हैं कि ये डेड लोड कितना है, थर्टी और फोर्टी, तो ये सेवेंटी हो गया, और सेवेंटी का इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आएगा वन जीरो फाइव, ठीक है, वन जीरो फाइव, ठीक है, okay, one zero five kilometre metre. Okay, dead load earthquake load इन दोनों को कैलकुलेट करेंगे तो थ्री टू फाइव और ये आएगा आपका सेवेंटी फाइव, ठीक है, ये इसका पोर्शन आएगा आपका सेवेंटी फाइव किलोमीटर मीटर, इसका आ रहा है एक सौ पाँच, ठीक है। तीनों को ऐड करते हैं, three four seven two nine और नाइन का करते हैं बारह नम्मा कितना एक सौ आठ, ठीक है, तो ये एक सौ आठ आएगा। तो एक सौ पाँच, पचहत्तर और एक सौ आठ, इन तीनों में मैक्सिमम कौन सा है, ये आपका option number B is the right answer. Okay, अगर आपसे ओवर टर्निंग के लिए कंडीशन पूछ ले तो क्या करते हैं, zero point nine dead load plus 1.5 earthquake load. Okay, ठीक है, तो ये इसका आंसर होने वाला है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the minimum nominal cover to reinforcement recommended for very severe climate, very severe climate condition है इस पर। देखिए इस टेबल से एक क्वेश्चन आना कंफर्म है, तो आपको पूरी टेबल याद करनी है। नहीं याद हो रही तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपको इसको याद करने का तरीका बता दूंगा पूरा सिंपल वे में। ओके ओके, या फिर आपके पास इसके नोट्स नहीं है तो मैं आपके लिए इसके नोट्स भी शेयर कर दूंगा Telegram channel में, आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं शेयर कर दूंगा। ओके, तो वेरी सीवियर कंडीशन होती है हमारी, क्या होती है, mild, moderate, severe, very severe. Very severe यानी कि सी कोस्ट वाली कंडीशन, ठीक है, सी कोस्ट वाली कंडीशन। तो उसमें जो आपका कवर रहता है, नॉमिनल कवर, वो कितना होता है, पचास एम एम। लेकिन वही एक्सट्रीम कंडीशन की बात कर दे तो सेवेंटी फाइव हो जाता है। कंफ्यूजन नहीं करना है। वेरी सीवियर बोला है यानी कि फिफ्टी, यानी कि option number D is the right answer according to the question. Extreme बोल देता तो सेवेंटी फाइव हो जाता, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, for an under reinforce beam, यानी कि X A is less than X C, यहाँ से कंफर्म होता है। The moment of resistance of a beam can be calculated, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, zero point three six F C K X U B into lever arm, ठीक है, और zero point eight seven F Y into A S T into lever arm. ये हम लोग ये कंप्रेशन के थ्रू करते हैं, ये टेंशन के थ्रू करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम वाली तो बात नहीं, यानी कि दोनों ही फॉर्मूले यूज कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। ऐसा नहीं है कि किसी के लिए कोई सा टर्म अलग हो, ठीक है, सबके लिए सेम है। तो टेंशन फॉर्मूले से भी यूज़ कर सकते हैं, कंप्रेशन से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी कि option number C both A and B is the right answer according to the question. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, the IS code use for concrete mix design. तो मैं आपको सारे IS code बता देता हूँ। ये आपका फोर फाइव सिक्स टू थाउजेंड है, ठीक है, कंक्रीट स्पेसिफिकेशन के लिए, ये स्टील के लिए है, ये आपका डिज़ाइन के लिए है, कंक्रीट मिक्स डिज़ाइन के लिए, और एट सेवेंटी फाइव आपका लोड्स के लिए है, ठीक है। D L W S L dead load, live load, wind load और स्नो लोड और लोड कॉम्बिनेशन, ये आपकी तरीके हैं, शॉर्ट तरीका मैं बता रहा हूँ। ये पार्ट वन टू थ्री फोर फाइव, क्यों? क्योंकि बहुत एग्जाम में पूछा जा, जा चुका है कि कौन सा पार्ट एट सेवेंटी फाइव का कौन सा पार्ट स्नो लोड को शो करता है, कौन सा विंड लोड को शो कर, शो करता है, कौन सा लाइव लोड को शो करता है, कौन सा डेड लोड को शो करता है।
ओके, तो ये चारों जो पांच हैं लोड कॉम्बिनेशन तक आपको सारे याद होने चाहिए, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, in limit state design the characteristic strength of TOR forty grade steel is. तो टॉर फोर्टी ग्रेड है तो आप लोग समझ गए होंगे टॉर फोर्टी का मतलब कि ये एक H Y S D बार है, ठीक है, टॉर का मतलब। तो आपको ये पता है कि थ्री फिफ्टी और थ्री सिक्सटी वन तो हो नहीं सकता, ठीक है। एलिमिनेशन का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ कि एलिमिनेट किस तरह करना है, ठीक है, क्योंकि हम लोगों ने ग्रेड कौन कौन से सुने हुए हैं, two fifty mild steel bar, four one five, five hundred और ऊपर से ऊपर भी चलते हैं, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में आपने कोई नहीं सुना है, यानी कि ये तो, ये तो होने वाले नहीं है तीनों, ठीक है, ये तीनों तो होंगे नहीं। Four one five H Y S D से स्टार्ट होता है जो मिनिमम ग्रेड है, तो option number B is the right answer according to the question. यानी कि टॉर फोर्टी ग्रेड का मतलब है कि उसकी जो यील्ड स्ट्रेंथ है, कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ भी बोल सकते हैं, ठीक है, वो होती है फोर वन फाइव, ठीक है। बेस्ट होता कि यहाँ पे यील्ड स्ट्रेंथ लिखी जाती, ओके। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पे इसमें थर्टी फाइव क्वेश्चन थे पीडीएफ में, ओके। तो यहाँ पे ये वीडियो कंप्लीट होती है। मैं किस तरह आपको पढ़ा रहा हूँ, जो मेरा टीचिंग स्टाइल है आपको कैसा लग रहा है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर कुछ भी इम्प्रोवाइजेशन आप चाहते हैं कि सर आप और डिटेल में बताइए टॉपिक के डिटेल्स में, या फिर, अ, इतना डिटेल में मैं बता देता हूँ तो वो आपके लिए सफिशिएंट है, आपको मज़ा आ रहा है उसमें, या फिर कि आप सर इतना डीप में मत बताइए, आप क्वेश्चन और आंसर बताइए, उसकी जो कॉन्सेप्ट है वो हम लोगों को पता है, हम लोग इतना डिटेल में उसको नहीं जानना चाहते, हम लोगों को पता है, हम लोगों को सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, क्वेश्चन एंड आंसर बताना है, ठीक है। उसका जो जैसे D M Y D X equal to shear force वो जीरो किस तरह होता है, तो ये सारी चीज़ें मुझे बतानी है या नहीं, मेरे अकॉर्डिंग इतना डिटेल में जाना चाहिए क्योंकि कॉन्सेप्ट आपके रिवाइज भी हो और जिनको नहीं पता उनके क्लियर भी हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूर दीजिएगा कि आप लोगों को किस तरह का चाहिए। वीडियो कैसी लग रही है कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताइए और लाइक ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि जितना आप लाइक करोगे उतनी रेटिंग बढ़ेगी, उतना मुझे पता चलेगा कि आप लोगों को कंटेंट पसंद आ रहा है, ठीक है, और उतना ही बेहतर कंटेंट मैं आप लोगों के लिए ट्राई करूँगा लाने का, ओके। अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट कीजिए, उसका भी सॉल्यूशन मैं आपको एज इट इज़ प्रोवाइड कराऊंगा, क्योंकि उसी वीडियो के नीचे आप कमेंट करते हो तो मुझे पता है कि इस पीडीएफ से आपका कोई क्वेरी है। आप लोग क्वेश्चन नंबर टाइप करते हो, ये वाला क्वेश्चन में ये वाली दिक्कत होती है, तो मैं तुरंत जाके पीडीएफ ओपन करता हूँ, क्वेश्चन नंबर चेक करता हूँ, उसमें देखता हूँ कि कौ-, किसमें दिक्कत हो रही है, क्या इशू है, ठीक है। तो उसी वीडियो के नीचे आप कमेंट करेंगे तो मुझे पता चल जाएगा, ठीक है, ओके। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी, तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then be happy, keep learning and keep smiling.